मैं आज पहली बार कह रहा हूँ, मैं कभी पहले कभी इंविश्चर को लिया, मैं मुस्लिम समाज को कह रहा हूँ, उनके पड़े लिखे लोगों को कहता हूँ, आत्मा मंथन करिये, सोचिये, देश इतना आगे बढ़ रहा है, अगर कमी आपके समाज में महसूस होती है, तो क कारण है, सरकार की व्यवस्थाओं का बेनिफिट, कॉंग्रेस के जमाने में, आपको क्यों नहीं मिला, क्या कॉंग्रेस के कालखंड में, आप इस दुर्दशा के शिकार हुए हूँ, क्या, आत्मा मंथन कीजिए, और एक बार तह कीजिए, ये आपके मन में जो हैं, कि सत् करेंगे, उसमें आप अपने बच्चों का भविश्खाराब कर रहे हो, मुसल्मान समाज दुनिया में बदर ना है जी, आज मैं गल्ब के देशों में जाता हूँ, इतना सम्मान व्यक्ति का तुमसे मुझे मिलता है, और भारत को भी मिलता है, उन्स सब को लगता है, हमारी के देशों में जाता हूँ, इस सारे अमीर लोग मेरे साथ बैठते होंगे, लंच या डिनर में जुरू मुझे योगा के विशे में पुछते हैं, कि मुझे जी इसका special official training लेना है, तो क्या करना है, क्या करना हूँ, कोई कहते हैं, मेरी पत्नी इंडिया जाती है, योगा सि अब ये जो कर रहे हैं, मैं मुसल्मान समाज से आगर पुरवक कहता हूँ, कम सगम अपने बच्चों की जिन्गी को तो सोचो, अपना भविश्त तो सोचो, मैं नहीं चाहता हूँ, कोई समाज बंधुवा मजदूर के तरह जिन्गी जीए, क्योंकि कोई डरा रहा है, क्यो क्यों डिकालते हैं आपको, कप्चा करून जाकि बीजी भी कर लेगा, क्यों रुकता हैं आपको तो